नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WHATSAPP कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर एग्जाम्स में। दोस्तों, topic wise current affair series को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट current affair को detail में कवर करेंगे, साथ में उससे रिलेटेड कुछ प्रश्नों को हम लोग प्रैक्टिस भी करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले बताना चाहता हूँ, UPPSC prelims, R O R O, B O सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप जुड़ना चाहते हैं तो ये हमारे दिए गए नंबर है, इस पर कॉल या WHATSAPP करके जो है जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं वीडियो, देखते हैं आज का पहला टॉपिक। नेपाल भारत संयुक्त आयोग की सातवीं बैठक। यह जो बैठक आयोजित की गई थी यह जनवरी 2024 में यह बैठक आयोजित की गई थी और इस बैठक के दौरान भारत और नेपाल ने अगले 10 वर्षों में जो है 10,000 मेगावाट विद्युत के निर्यात के लिए जो है द्विपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किया है। तो यह जो बिजली है यह नेपाल देगा भारत को अगले 10 वर्षों में जो है 10,000 मेगावाट। और नेपाल का एक उपग्रह है जिसका नाम मुनाल है, इसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसे हम लोग इसरो का नाम जानते हैं, इसे जो है अपने पी एस एल वी से लॉन्च करेगा। और यह जो उपग्रह है यह नेपाली छात्रों ने विकसित किया है। तो नेपाल का जो उपग्रह है मुनाल, इसे भारत का इसरो जो है प्रक्षेपित करेगा पी एस एल वी से। आइए हम लोग इसको मैप में देख लेते हैं। यह आपका भारत का मैप है और यह आपका नेपाल है। सबसे जरूरी जो परीक्षा में बार बार प्रश्न पूछता रहता है कि भारत कितने राज्यों नेपाल सीमा साझा करते हैं, तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ये आपका नेपाल का ये बॉर्डर है इस प्रकार से। यह जो आपका उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है, ये आपके पश्चिम बंगाल जो सीमा है यहाँ पर पश्चिम बंगाल है आपका है, फिर आपका सिक्किम है। टोटल जो है पांच राज्यों के साथ जो है नेपाल सीमा साझा करता है। भारत नेपाल संयुक्त आयोग की जो स्थापना हुई थी वह उन्नीस सौ सत्तासी में हुई थी और नेपाल जो है अपनी नेबरहुड फर्स्ट नीति के तहत जो है भारत का प्राथमिक जो है भागीदार भी है। भारत के टोटल पांच राज्य जो नेपाल के साथ सीमा साझा करते हैं उनमें आपका सिक्किम है, पश्चिम बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड है। टोटल जो है पांच राज्य अपनी सीमा साझा करते हैं नेपाल के साथ। भारत जो है यह नेपाल का सबसे बड़ा व्यापार भागीदार भी है, साथ में जो है विदेशी निवेश का सबसे बड़ा स्रोत भी भारत ही है नेपाल का। भारत ने नेपाल में तीन प्रमुख ट्रांसमिशन गलियारों को वित्त पोषित करने के लिए 680 मिलियन डॉलर की जो है ऋण सहायता दी है। और यह जो गलियारे हैं आपका भेरी गलियारा, निजगढ़, इनारुआ गलियारा, गंडक, नेपालगंज गलियारा। परीक्षा में सीधे सीधे पूछ सकता है कि भेरी गलियारा किस देश में स्थित है? निजगढ़, इनारुआ, गलियारा आपके किस देश में स्थित है? इस प्रकार से जो है प्रश्न पूछा सकता है। या इसमें किस देश के सहयोग से यह बना है? तो ये आपके भारत के सहयोग से जो है यह बना है। और 2023 में भारत के रूप इडिया और नेपाल के नेपालगंज में जो है ट्विन इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट जो है स्थापित की गई है। तो यह भारत का स्थान आपका रूपईडीहा और नेपाल का आपका नेपालगंज है। BBIN Bharat, Bhutan, Bangladesh और नेपाल, यह एक संयुक्त जो संगठन है। साथ में जब बिम्स्टेक जो बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी की पहल है। गुट निरपेक्ष आंदोलन, सार्क, इन सभी में जो है नेपाल शामिल है। और साथ में जो है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन जो भारत इसका नेतृत्व कर रहा है, इसमें भी जो है नेपाल शामिल है। और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन जो मुख्यालय है वह गुरुग्राम हरियाणा में स्थित है। साथ में जो है स्वदेश दर्शन योजना में बौद्ध और रामायण सर्किट शामिल है और इसमें जो है लुम्बिनी और जनकपुर जैसे धार्मिक शहर जो है भारत से जोड़ते हैं। हम इस प्रकार जो है जो वीडियो बनाने का उद्देश्य विशेष रूप से है कि नेपाल संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपकी परीक्षा के लिए हैं, सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से आपको कवर करा दिया जाए। हर प्रकार के कंटेंट जो है इसमें आपको देखने को मिलेंगे। 2015 में जो भूकंप आया था उसमें जो है भारत नेपाल की सहायता के लिए ऑपरेशन जो है मैत्री चलाया था और उसके पश्चात भारत ने अपनी वैक्सीन मैत्री पहल के तहत जो है भारत ने कोविशील्ड जो वैक्सीन थी उसे उपलब्ध कराया था। कई बार परीक्षाओं में जल विद्युत परियोजनाओं से प्रश्न आता है जिसमें भारत सहयोग किया है। पश्चिम सेती और सेती नदी परियोजना ये आपके नेपाल में है। कोसी नदी पर सप्तकोसी उच्च बाँध परियोजना, महाकाली संधि, अपर कर्णाली परियोजना, अरुण थल परियोजना, लोअर अरुण जल विद्युत परियोजना, ये सभी आपके नेपाल में स्थित है और इसमें जो है भारत का काफ़ी योगदान रहा है। आए थे हम लोग कुछ और इम्पोर्टेंट चीज़ें जो नेपाल संबंधित हैं। हर वर्ष जो है भारत और नेपाल के मध्य जो है सूर्य किरण सैन्य अभ्यास होता है और 2023 में जो अभ्यास है यह उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में आयोजित किया गया था। कोसी समझौता तथा गंडक समझौता महाकाली संधि उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी। भारत और बांग्लादेश की, भारत और नेपाल के मध्य जो है कुछ सीमा विवाद भी रहता है, जिनमें पश्चिमी नेपाल में काला पानी, लिम्पियाधुरा, लिपुलेख ट्रांजैक्शन क्षेत्र और दक्षिणी नेपाल में जो है सुस्ता क्षेत्र। परीक्षा में कई बार सीधे सीधे पूछा है कि काला पानी जो विवाद है ये किन दो देशों के मध्य है? तो यह जो भारत और नेपाल के मध्य जो है काला पानी विवाद है, लिम्पियाधुरा है, लिपुलेख ट्रांजैक्शन है, यह जो ट्रांजैक्शन है ये सभी भारत और नेपाल के मध्य जो है सीमा विवाद है। भारतीय सेना में जो है गोरखा एक रेजिमेंट होती है, यह जो है नेपाल के लोग इसमें शामिल होते हैं। और अभी हाल ही में जो सरकार द्वारा नई योजना शुरू की अग्निवीर, यह काफ़ी चिंताजनक है, इससे यहाँ के लोग जो है इसमें शामिल नहीं होंगे। और नेपाल में जो है काफ़ी फेमस मंदिर एक पशुपा पशुपतिनाथ जी का मंदिर है जो काफ़ी फेमस है और ये आपके काठमांडू के पास देवपाटन गांव में बागमती नदी के किनारे स्थित है। तो पशुपतिनाथ का जो मंदिर है ये आपके नेपाल में स्थित है।
तो इस प्रकार जो है नेपाल से रिलेटेड जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट जो फैक्ट आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी थे उनको हम लोग कवर कर लिए हैं। आए थे अगला टॉपिक, अंगोला ने ओपेक की सदस्यता छोड़ने की घोषणा कर दी है। तेल उत्पादक कोटा पर विवाद के चलते जो है अंगोला ने ओपेक की सदस्यता जो है वो त्याग दी है। और अंगोला और नाइजीरिया जो है उप सहारा अफ्रीका में दो सबसे बड़े तेल निर्यातक देश हैं। अंगोला में जो है विशाल खनिज और पेट्रोलियम भंडार पाए जाते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करें तो ओपेक की। ओपेक जो है, ओपेक की जो स्थापना है यह 1960 में ओपेक की स्थापना हुई थी बगदाद सम्मेलन में। और शुरुआत में जो इसके सदस्य थे वह Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arab और वेनेजुएला जो है इसके सदस्य थे। इसका जो मुख्यालय वह जो है वो ऑस्ट्रेलिया के वियना में इसके मुख्यालय है। वर्तमान जो इसके सदस्य हैं इनमें आपका अल्जीरिया है, Congo, Equatorial Guinea, Gabon, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Saudi Arab, संयुक्त अरब अमीरात और वेनेजुएला। तो यह टोटल जो वर्तमान में बारह सदस्य देश हैं। अंगोला जो है यह दक्षिण पश्चिम अफ्रीका में स्थित एक जो है गणराज्य है और यह अटलांटिक महासागर से घिरा हुआ है। अंगोला की राजधानी लुआंडा है और यह पहले ही ऐसा देश नहीं जिसने जो ओपेक की सदस्यता छोड़ी है। इससे पूर्व भी कई लोग, कई देश जो है छोड़े हैं, जिनमें आपका इक्वाडोर है, इंडोनेशिया है, कतर, ये सभी जो देश भी जो है ओपेक की सदस्यता छोड़ दी है। और ओपेक जो है यह तेल निर्यातक विकासशील देशों का एक जो है अंतर सरकारी संगठन है, जिसकी स्थापना जो है 1960 में हुई थी। सोलहवां वित्त आयोग का गठन। सरकार ने राष्ट्रपति के अनुमोदन से जो है संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी एक के अनुसरण में जो है सोलहवें वित्त आयोग का जो है गठन किया गया है। अब तक जो है टोटल सोलह वित्त आयोग का गठन किया गया है। पंद्रहवें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष चुने गए थे वह एन के सिंह थे और पहले जो वित्त आयोग के अध्यक्ष बनाए गए थे वह के सी नियोगी जी थे। ये कई बार परीक्षा में पूछा गया है। कर आय का विभाजन संविधान के भाग बारह के तहत जो है केंद्र सरकार और राज्यों के बीच करों के वितरण की सिफारिश करना जो है यह वित्त आयोग का प्रमुख कार्य होता है। नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष और कोलंबिया विश्वविद्यालय के प्रोफेसर रहे अरविंद पनगड़िया जो है ये सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष बने हैं। अरविंद पनगड़िया जो है ये सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष बने हैं। साथ में जो है ऋत्विक रंजनम पांडे जो है यह आयोग के सचिव नियुक्त किए गए हैं। सोलहवें वित्त आयोग से अनुरोध किया गया है कि यह एक अप्रैल 2026 से शुरू होने वाले पाँच वर्षों की अवधि को पूरा करते हुए इकतीस अक्टूबर 2025 तक जो है ये अपनी रिपोर्ट उपलब्ध कराए। आइए हम लोग थोड़ा चर्चा कर लेते हैं वित्त आयोग के बारे में। वित्त आयोग का जो गठन किया गया था वह उन्नीस सौ इक्यावन में इसका गठन किया गया था। भारत में वित्त आयोग भारतीय संविधान के आर्टिकल 280 के तहत स्थापित एक जो है संवैधानिक निकाय है। इसकी जो इसकी जो गठन किया जाता है, इसका गठन प्रत्येक पाँच वर्ष में जो है इसका गठन किया जाता है और इसे जो है राष्ट्रपति इसका गठन करता है। इसमें एक अध्यक्ष होते हैं और चार जो है आपके अन्य सदस्य होते हैं। तो यह जो है बहु सदस्यीय संगठन होता है वित्त आयोग। और इसका जो प्राथमिक कार्य होता है वह केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच जो है वित्तीय संसाधनों के वितरण की सिफारिश करना जो है इसका प्रमुख कार्य होता है।
और वित्त आयोग जो है ये अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपता है और राष्ट्रपति जो है संसद के दोनों सदनों के समक्ष यह रिपोर्ट रखवाता है। और वित्त आयोग द्वारा जो सिफारिश की जाती है वह केवल सलाहकारी प्रवृत्ति की होती है, इसे मानना या ना मानना जो है यह सरकार पर निर्भर करता है। तो इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जो फैक्ट है हम उनको कवर कर लिए हैं। आते हैं अगला टॉपिक, भारतीय लौह अयस्क बाजार। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई ने लौह अयस्क बाजार में प्रतिस्पर्धा की एक रिपोर्ट जारी की है और इस रिपोर्ट के अनुसार जो है भारत की जो हिस्सेदारी है लौह अयस्क के उत्पादन में विश्व में वो लगभग सात सात परसेंट है और पूरे विश्व में जो है भारत लौह उत्पादक देशों में जो है चौथे स्थान पर है। और जो टॉप थ्री जो लौह उत्पादक देश हैं आपके वो आपके ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, चीन जो है ये भारत से ज़्यादा लौह उत्पादन करते हैं। लौह अयस्क जो है मुख्य रूप से मैग्नेटाइट और हेमेटाइट के रूप में जो है पाया जाता है और पूरे विश्व में जो भारत चौथे स्थान पर है लौह उत्पादक देशों में। भिलाई, दुर्गापुर, बर्नपुर, जमशेदपुर, राउरकेला, बोकारो जैसे महत्वपूर्ण जो है इस्पात उत्पादक जो केंद्र हैं ये भारत के चार राज्यों में हैं, जिनमें आपका पश्चिम बंगाल है, झारखंड है, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में जो है सभी स्थित हैं। Akash NG new generation missile Odisha के तट पर स्थित एकीकृत रेंज परीक्षण रेंज चांदीपुर से हवा से सतह से हवा में मार करने वाली नई पीढ़ी की आकाश मिसाइल का जो है सफल परीक्षण किया गया है। परीक्षण सीधे सीधे पूछेगा यह परीक्षण कहाँ पर किया गया है, तो आपके चांदीपुर से। यह किस प्रकार की मिसाइल है, तो यह आपकी सतह से हवा में मार करने वाली नई पीढ़ी की मिसाइल है। और स्वदेशी रूप से विकसित ये जो radio frequency seeker launcher, multi functional radar, command नियंत्रण और संचार प्रणाली के साथ जो है मिसाइल से युक्त संपूर्ण हथियार प्रणाली है। और इसकी जो रेंज है, इसकी क्षमता है, दूरी वो आपकी 80 किलोमीटर जो है इसकी रेंज है आकाश एनजी की, जिसका परीक्षण जो है चांदीपुर चांदीपुर से किया गया है। आइए हम लोग इन सभी टॉपिकों से कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेते हैं। यहाँ पर चार स्टेटमेंट दिया गया है, आपको जो है सही कथन की पहचान करनी है। भारत और नेपाल ने अगले दस वर्षों में एक हज़ार मेगावाट विद्युत के निर्यात के लिए द्विपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किया है। संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण भारत और नेपाल के नेपाल दोनों देशों के मध्य आयोजित होता है। नेपाल पांच भारतीय राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। काला पानी विवाद भारत और भूटान के बीच है। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। पहला जो स्टेटमेंट वह सही है, भारत और नेपाल ने अगले दस वर्षों में दस हज़ार मेगावाट विद्युत के निर्यात के लिए द्विपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किया है। और सूर्य किरण जो अभ्यास होता है यह भारत और नेपाल के मध्य होता है। नेपाल भारत के जो है पांच राज्यों के साथ सीमा साझा करता है, यह भी आपका स्टेटमेंट सही है। चौथा जो स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि काला पानी जो विवाद है ये भारत और भूटान के मध्य नहीं, भारत और नेपाल के मध्य है। तो इसका जो पहला, दूसरा और तीसरा जो स्टेटमेंट सही है, जो ऑप्शन सी में दिया गया है। आते हैं अगला प्रश्न लोग।
यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिया गया है। ओपेक के वर्तमान सदस्यों की संख्या वह बारह है। अंगोला की राजधानी लुआंडा है। ओपेक की जो स्थापना 1960 में हुई थी। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। पहला जो स्टेटमेंट वह सही है, ओपेक के वर्तमान जो सदस्य हैं की संख्या आपकी बारह है। अंगोला जो अफ्रीका का एक देश है, इसकी जो राजधानी आपका लुआंडा, ये भी सही है। और ओपेक की जो स्थापना हुई थी वह 1960 में हुई थी। तो इसके जो सभी स्टेटमेंट आपके सही हैं। आते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पर भी आपको सही स्टेटमेंट की पहचान करनी है। वित्त आयोग के अध्यक्ष अरविंद पनगड़िया नियुक्त हुए हैं। ये सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष बने हैं। भारत विश्व में चौथा सबसे बड़ा लौह उत्पादक देश है। उड़ीसा के तट पर स्थित एकीकृत परीक्षण रेंज व्हीलर द्वीप से सतह से हवा मार करने वाली नई पीढ़ी की मिसाइल आकाश मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। ऑप्शन आप लोग पढ़ लीजिए। पहला जो स्टेटमेंट वो सही है कि हाल ही में जो सोलहवें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं वह अरविंद पनगड़िया जी नियुक्त किए गए हैं। भारत विश्व में चौथा सबसे बड़ा लौह उत्पादक देश, यह भी स्टेटमेंट सही है। तीसरा जो स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इसका जो परीक्षण किया गया था यह व्हीलर द्वीप से नहीं किया गया था, बल्कि चांदीपुर से किया गया था, चांदीपुर से किया गया था। तो इस प्रकार जो पहला और दूसरा जो स्टेटमेंट आपका सिर्फ सही है, इसका जो ऑप्शन सी है वो आपका सही है। आशा है आप सभी को बहुत कुछ जानने को मिला होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।